जाग गई केजरीवाल की सरकार, Delhi डूब गई, लेकिन सरकार नहीं जागेगी। मैंने जाग गई इसलिए कहा, Delhi हाईकोर्ट की अब तक की सबसे तगड़ी फटकार आई है दर्शकों। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। Delhi हाई कोर्ट की तगड़ी फटकार सभी के लिए है। और सुनिए जरा, ये जो खबर आई है ये आंखें खोलने वाली खबर है, क्योंकि Delhi हाईकोर्ट ने कहा मुफ्तखोरी की संस्कृति के कारण Delhi डूब गई। ऐसा लग रहा है कि हम एक जंगल में रह रहे हैं, कभी आग लग रही है, कभी पानी आ रहा है। Delhi के एमसीडी के अधिकारियों को क्यों नहीं जेल में डाला आपने? डीडीए कहां है? Delhi डेवलपमेंट अथॉरिटी के अधिकारी क्यों नहीं एक्शन ले रहे हैं? आपने राह चलते एक ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया दर्शकों, जो आपने देखा, और उनकी पत्नी काफी परेशान हुई, लेकिन आपने एमसीडी के अधिकारियों पर क्यों नहीं ताला लगाया? आगे सुनिए, Delhi हाईकोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस मनमोहन ने एक बड़ा खुलासा किया है और कहा मुफ्तखोरी के कारण Delhi का यह हाल है। केजरीवाल के गाल पे यह करारा तमाचा है दर्शकों, मैं आपको इसलिए कह रही हूं ऐसा। सात लाख की आबादी में बसाई गई Delhi पहले, आज तीन करोड़ की आबादी हो गई है। इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए आप पैसे क्यों नहीं ले रहे हैं? कर ले नहीं रहे हैं, टैक्स ले नहीं रहे हैं। मुफ्तखोरी की आदत डाल के आपने लाखों की आबादी वाले शहर को आज करोड़ों की आबादी वाला शहर कर दिया। तीन करोड़ की आबादी दर्शकों, अभी नया खुलासा हुआ है, Delhi हाईकोर्ट ने कहा है कि सात से आठ लाख के बसाए गए Delhi में आपने तीन करोड़ की आबादी कर दी। आपके मुफ्तखोरी के कारण सब यहाँ जनता आपसे अट्रैक्ट हो रही है, Delhi आ रही है, चाहे पढ़ाई करने के लिए हो, चाहे रोजगार पेशा के लिए हो। आपने इंफ्रास्ट्रक्चर पर क्या किया? इसके साथ आपको बता दें, उन्होंने साफ किया है, समय आ गया है Delhi के सभी इंफ्रास्ट्रक्चर पर जांच होगी। बड़ी खबर इस वक्त की, Delhi हाईकोर्ट का तगड़ा तमाशा है। केजरीवाल जेल में उनकी बीपी जरूर बढ़ रही होगी दर्शकों, क्योंकि ये आज हाईकोर्ट ने कहा है कल के डेट में कुछ भी हो सकता है। एक बात और सुन लीजिए, केंद्र सरकार इस बीच आएगी। बड़ी एक और खबर, Delhi हाईकोर्ट ने कहा है अगर ऐसा ही रवैया रहा हम केंद्रीय गृह मंत्रालय को जांच सौंप देंगे, और वैसे भी इस केस की पूरी जांच सीबीआई करने वाली है। राउस कोचिंग सेंटर ने पूरे Delhi की जनता की आंख खोल दी। कुछ लोग उस मौत के गम में है तो कुछ लोग ये तक कह रहे हैं मौत होना जरूरी है आंखें खोलने के लिए। मैं ये नहीं कह रही कि वो लोग खुश हैं मौत होने से बच्चों की, यूपीएससी यहां पर तैयार करने वाले एस्पिरेंट्स की, लेकिन ये कह रहे हैं कि जो तीन मौत हुई है वो तीन करोड़ की आबादी की जांच रिपोर्ट को खोल रही है। बदहाल Delhi, बेकार Delhi, और Delhi आज डूब गई। बता दें आपको, पूर्वी Delhi में एक तीन साल का मासूम बच्चा, ये हृदय विदारक तस्वीरें आ रही हैं सामने, अपनी मां के साथ नाले में डूब जाता है। आप सोचिए दर्शकों, कितने अरमानों पर यह Delhi सरकार ने पानी फेरा है। बारिश का पानी इनके चरमराई हुई व्यवस्था की सारी पोल खोलकर रख देता है। और अभी वैसे भी बरसात का मौसम और बचा हुआ कुछ महीने और हैं, यानी कि आप एक्सपेक्ट मत कीजिए Delhi वाले सभी लोग नोएडा शिफ्ट कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? वो सोच रहे हैं नोएडा में हमारी जॉब हो जाती, नोएडा में हमारा स्कूल हो जाता, नोएडा में हम घर शिफ्ट कर लेते हैं। नोएडा की हालत दर्शकों उतनी ज्यादा चरमराई हुई नहीं है, यहाँ फिर भी यहाँ पर लगातार जांच पड़तालें की जा रही है। और देखिए बेसमेंट पर, अब मैं आती हूं बेसमेंट्स पर। बेसमेंट्स पर Delhi हाई कोर्ट ने क्या कहा सुनिए। आपने नालों के ऊपर अतिक्रमण कर करके ऑफिसेस बना दिए, क्या आपने जांच की? क्या आपने एमसीडी को इसके बारे में पूरी जानकारी दी? मैं ये नहीं कह रही हूं सबको लताड़ लगाई गई है, इवन Delhi पुलिस तक को लताड़ लगाई गई है। इस मामले में हाई कोर्ट की सख्त टिप्पणी है, जल्द ही अपनी चरमराई व्यवस्था सुधार लीजिए वरना हम गृह मंत्रालय को सारी रिपोर्ट दे देंगे। और वैसे भी गृह मंत्रालय के सामने रिपोर्ट है, वो होता है इंटरवेंशन का मामला। अब देखिए बंगाल आ जाइए, बंगाल में अगर यहां पर बहुत ज्यादा बदहाली कर देगी ममता बनर्जी तो गृह मंत्रालय बीच में आएगा, राष्ट्रपति शासन लगाएगा। लेकिन जब तक जांच नहीं होती है गृह मंत्रालय के द्वारा, जब तक पूरी की पूरी व्यवस्था चरमराई हुई ना हो। ममता बनर्जी अभी वापस से कंट्रोल कर ली है पश्चिम बंगाल को। अब Delhi में आए, Delhi में यहां 5 अगस्त को हाई कोर्ट फिर से इंसाफ करने वाला है। एक और बड़ी खबर सुनते जाइए, एक बार फिर से 5 अगस्त को यानी सोमवार के दिन को हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इसमें सुनवाई करते नजर आएंगे कि आखिर Delhi में बढ़ रहे मौत का जिम्मेदार कौन है। इसके साथ सुन लीजिए, आशा किरण शेल्टर में 14 बच्चों की मौत पर मनोज तिवारी बिफर गए हैं। कह रहे हैं Delhi डूब गई, आग लग रही है, शॉर्ट सर्किट हो रहा है, 14 बच्चे मर जाते हैं, लेकिन केजरीवाल सरकार सोई हुई है। जरा सुनिए यहां मनोज तिवारी सांसद BJP के क्या कह रहे हैं।
देखिए, मन मेरा बहुत ही परेशान है, बहुत दुखी है। ऐसा लगता है जैसे Delhi में रोज जब सांस सुबह से आप लेना शुरू करिए तो सांसें भारी लगती हैं, आंख खोलिए तो अखबार के समाचार पढ़ने भारी हो जा रहे हैं। किसी दिन समाचार करंट से युवा मर गए, लोग मर गए, किसी दिन समाचार पानी में, घर में बैठे हुए पानी में डूब करके बेसमेंट में छात्र मर गए। किसी दिन समाचार मिलता है कि आशा किरण, उसमें महीने भर में दर्जन बच्चे एक्सपायर कर गए। ये आशा किरण क्या होता है? आशा किरण जो हेल्पलेस बच्चे होते हैं, जो दिमाग से असहाय बच्चे होते हैं, उन लोगों को आशा किरण में रखा जाता है। ऐसी घटना आशा किरण में पहले भी हो चुकी थी जब मैं अध्यक्ष था। यही पश्चिम बिहार के तरफ मुझे एक जगह जाना पड़ा था, वहाँ भी दर्जन के आसपास बच्चे इसी तरह से मौत के मुंह में समा गए हैं। जो सूचनाएं मिल रही हैं उसमें पता चलता है कि बच्चों को ठीक से खाना नहीं दिया जा रहा है, बीमार पड़ जाते हैं तो इलाज नहीं दिया जाता। और ये है aam aadmi party की गवर्नमेंट का एक और एग्जाम्पल। अब तो हमको कुछ बोलने में भी कई बार सोचना पड़ता है।
Delhi की जनता सोचेगी कि हम पॉलिटिकल बोल रहे हैं, लेकिन सोचिए इस तरह से लगातार बच्चों का मौत के मुंह में जाना, पानी, प्रदूषित पानी पीने से कैंसर होना, aam aadmi party की सरकार को क्या नैतिक अधिकार है अपने पद पे रहने का? एक व्यक्ति जेल में जाने के बाद भी इस्तीफा नहीं देते हैं और इस तरह के रोज समाचार हमारे हृदय को छेद कर रहे हैं।
तो सुना आपने, मनोज तिवारी ही नहीं, आज यहाँ पर BJP का हल्ला बोल इसलिए है क्योंकि केजरीवाल जेल में है, आतिशी मार्लेना मुफ्तखोरी का विज्ञापन दे रही है। और सुनिए जरा एक और बात, विज्ञापन पर हाई कोर्ट का करारा तमाशा है, कह रहे हैं विज्ञापन कम कीजिए, काम ज्यादा कीजिए, लोगों से कर लीजिए। आपने मुफ्तखोरी के चक्कर में लोगों को मुफ्तखोर बना दिया है और यही वजह है कि Delhi में आबादी बढ़ती जा रही है, आप कोई काम नहीं कर रहे हैं, दुर्घटनाएं हो रही हैं। मुफ्तखोरी की संस्कृति के कारण कर संग्रह नहीं होता। जिस शहर में, जिस राज्य में कर संग्रह नहीं होता, वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर बदहाल हो जाता है और ऐसी दुर्घटनाएं होती रहती हैं। इसके साथ तीन बच्चों की मौत का कौन है जिम्मेदार? एमसीडी अधिकारी क्यों नहीं अंदर है? आपने केवल एक दूसरे के मत्थे पर आप रिपोर्ट डाल रहे हैं। एमसीडी कहता है डीडीए, डीडीए कहता है पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट और पीडब्ल्यूडी राज्यपाल पर सब कुछ सौंपता है। तो क्या ये कब तक यहां पर होता रहेगा ऐसे मामले? और क्या दुर्घटनाओं पर सरकार जागी है? सरकार से पूछ लिया गया है कितने एमसीडी अधिकारी अंदर हैं, कितने एमसीडी आपके पास है ना। और यहां पर बता दें आपको, शैली ओबरॉय पर भी यहां का गुस्सा फूटा है। जनता ने शैली ओबरॉय के पोस्टर पर कालिख पोती थी, अपने फोटोज देखी थी। और ये यहां पर केजरीवाल सरकार के पूरे जितने लॉबी है उनकी चरमराई व्यवस्था की पोल खुल रहा है। अब आपको बता दें कटाक्ष क्या क्या हुआ है। अंत में Delhi हाई कोर्ट ने कह दिया बुनियादी ढांचे के निर्माण की जरूरत है, लेकिन ये दिवालिया है, आप वेतन भी नहीं दे सकते हैं क्योंकि आपके पास कर नहीं है। तो देखिए विज्ञापन ये कमाते हैं, विज्ञा ये जिनका इन, इन, इनका पैसा पंजाब से आता है, Delhi तो डूबी गई है, पंजाब का बजट इनके पास आ रहा है, विज्ञापन करते रहते हैं मुफ्त मुफ्त मुफ्त। ये मुफ्तखोरी के चक्कर में नाले में मासूम मर रहे हैं, ये मुफ्तखोरी के चक्कर में पढ़ने वाले एस्पिरेंट्स डूबकर मर रहे हैं। तो सात मिनट में यहाँ इतना फुट पानी भर जाता है कि बच्चे डूबकर मर जाते हैं। इसके साथ सुन लीजिए, कहा जा रहा है पचहत्तर संस्थानों को नोटिस, पैंतीस को बंद और पच्चीस को सील कर दिया गया है। बड़ी यहां पर जांच के बाद यहां रिपोर्ट सामने आई है। इस पर अदालत ने साफ कहा कि जल निकासी की अच्छी व्यवस्था Delhi में नहीं है, पचहत्तर पचहत्तर साल के पुराने नालों पर कोई एक्शन नहीं लिया गया है। ये है कैपिटल ऑफ India, ये है India कैपिटल न्यू Delhi और ये है केजरीवाल सरकार की देन। तो क्या आपको लगता है कि अब कोई भी जनता ये सोचेगी फ्री रेवड़ी हमें मिल जाए? नहीं सोचेगी। मौत के आंकड़ों के बाद किसी भी जनता में ये हिम्मत नहीं है कि वो केजरीवाल की फ्री रेवड़ी की तारीफ करे। आपकी क्या राय है, आप कमेंट में बताइए और ये खबर फैलाइए और लोगों को कहीं ना कहीं जागरूक कीजिए कि मुफ्तखोरी की संस्कृति पर हाई कोर्ट का एक लताड़ है केजरीवाल सरकार को। शुक्रिया।